प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
25 अगस्त बुधवार। पहला पाठ थिस्सलुनीकियों के नाम संत पौलुस का पहला पत्र, अध्याय 2, पद संख्याएँ 9 से 13। भाइयों, आपको हमारा कठोर परिश्रम याद होगा। आपके बीच सुसमाचार का प्रचार करते समय हम दिन रात काम करते रहें, जिससे किसी पर भार न डालें। आप और ईश्वर भी इस बात का साक्षी है कि आप विश्वासियों के साथ हमारा आचरण कितना पवित्र, धार्मिक और निर्दोष रहा। आप जानते हैं कि आप पिता की तरह आप में से प्रत्येक को उपदेश और प्रोत्साहन देते और अनुरोध करते थे कि आप उस ईश्वर के योग्य जीवन बिताएँ जो आपको अपने राज्य की महिमा के लिए बुलाता है। हम ईश्वर के लिए निरंतर ईश्वर को धन्यवाद देते हैं कि जब आपने हम सबसे ईश्वर का संदेश सुना और ग्रहण किया तो आपने उसे मनुष्यों का वचन नहीं बल्कि जैसे कि वह वास्तव में है, ईश्वर का वचन समझकर स्वीकार किया है और यह वचन अब आप विश्वासियों में क्रियाशील हैं। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 23 वाक्य 27 से 32 तक।
यीशु ने ये कहा, ऐ ढोंगी शास्त्रियों और फरीसियों, धिक्कार तुम लोगों को, तुम पुती हुई कब्रों के सदृश हो, जो बाहर से तो सुंदर दिख पड़ती हैं, किंतु भीतर से मुर्दों की हड्डियों और हर तरह की गंदगी से भरी हुई हैं। इसी तरह तुम भी बाहर से लोगों को धार्मिक दिख पड़ते हो, किंतु भीतर से तुम पाखंड और अधर्म से भरे हुए हो। ऐ ढोंगी शास्त्री और फरीसियों, धिक्कार तुम लोगों को, तुम नबियों के मकबरे बनवाकर और धर्मात्माओं के स्मारक संवर कर कहते हो, यदि हम अपने पुरखों के समय जीवित होते तो हम नबियों की हत्या करने में उनका साथ नहीं देते। इस तरह तुम लोग अपने विरुद्ध यह गवाही देते हो कि तुम नबियों के हत्यारों की संतान हो, तो अपने पुरखों की कसर पूरी कर लो। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज का पहला पाठ थेसलोनिकियों के पहले पत्र से लिया गया था। आज के पाठ में संत पौलुस ने हमें समझाया कि सुसमाचार सुनाने वालों और सुनने वालों में क्या गुण होना चाहिए। अपना उदाहरण देते हुए और थेसलोनिकियों का उदाहरण देते हुए सबसे पहला गुण है कठोर परिश्रम। पौलुस कहते हैं, आपके बीच सुसमाचार का प्रचार करते समय हम दिन रात काम करते रहे, जिससे किसी पर भार ना डालें। पौलुस ने एक तरफ अपनी जीविका के लिए तंबू बनाने का काम किया और दूसरी तरफ सुसमाचार की घोषणा की। इन दोनों को मिलाकर पौलुस ने बहुत कठिन परिश्रम किया। सुसमाचार सुनाने वालों में ये कठिन परिश्रम करने की आदत होनी चाहिए। दूसरी बात, पौलुस कहते हैं, अविश्वासियों के साथ हमारा आचरण कितना पवित्र, धार्मिक और निर्दोष रहा। सुसमाचार की घोषणा करने वाले, सुनाने वालों में ये गुण होना चाहिए, पवित्रता। लोगों को सुनाते समय और लोगों के साथ कार्य करते समय उनके अंदर पवित्रता होनी चाहिए। दूसरी, धार्मिकता होनी चाहिए, सुसमाचार के अनुसार जीवन। तीसरा, निर्दोष होना चाहिए, कपट नहीं होना चाहिए। तीसरी बात है, संत पौलुस कहते हैं, आप जानते हैं कि हम पिता की तरह आप में से प्रत्येक को उपदेश और प्रोत्साहन देते और अनुरोध करते थे।
पौलुस ने एक अच्छे सुसमाचार के सेवक के रूप में अपनी जनता के साथ पिता तुल्य प्रेम के साथ व्यवहार किया। प्रेम से उपदेश देना, प्रेम से अनुरोध करना, प्रेम से सांत्वना देना, एक सुसमाचार सुनाने वाले के अंदर ये सारे गुण होना चाहिए। सुसमाचार सुनने वाले में क्या गुण होना चाहिए, इसके बारे में पौलुस थेसलोनिकियों के बारे में हमें समझाते हैं। पौलुस कहते हैं, हम ईश्वर को निरंतर धन्यवाद देते हैं कि जब आपने हमसे ईश्वर का संदेश सुना और ग्रहण किया तो आपने उसे मनुष्यों का वचन नहीं, बल्कि जैसा कि वो वास्तव में है, ईश्वर का वचन समझकर स्वीकार किया है। विधि विवरण ग्रंथ के अध्याय 32 उसके वाक्य 47 में पढ़ते हैं। प्रभु का वचन कहता है कि ये निरे शब्द नहीं है, बल्कि इस पर तुम्हारा जीवन निर्भर है। पेतरुस अपने पहले पत्र के अध्याय 1 वाक्य 23 में कहते हैं कि आप लोगों ने दोबारा जन्म लिया है जीवंत ईश्वर के शाश्वत वचन के द्वारा। पवित्र वचन हमें दोबारा जन्म दे सकता है। इसीलिए याकूब अपने पत्र के अध्याय 1 वाक्य 21 में कहते हैं कि हम हर प्रकार की मलिनता और बुराई दूर करके नम्र हृदय के साथ वचन को ग्रहण करें। प्रभु यीशु स्वयं लूकास के सुसमाचार के अध्याय 8 उसके वाक्य 15 में कहते हैं कि पवित्र वचन को सच्चे और निष्कपट हृदय में ग्रहण करना चाहिए। थेसलोनिकियों ने प्रभु के वचन को ईश्वर का वचन समझकर ग्रहण किया। पौलुस कहते हैं कि जैसा कि वो वास्तव में है, ईश्वर का वचन समझकर आप लोगों ने स्वीकार किया है। पवित्र वचन ईश्वर का वचन है। पेतरुस ने क्या कहा? यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय 6 उसके वाक्य 68 में पेतरुस ने यीशु से कहा, हम जाएँ तो कहाँ जाएँ, आपके ही वचनों में अनंत जीवन का संदेश है। प्रभु के वचन को जो इस विश्वास के साथ निष्कपट और सच्चे हृदय में मलिनता और बुराई दूर करके नम्रता के साथ ग्रहण करता है, उसके जीवन में पवित्र वचन का फल देखने को मिलेगा। मैं आप सभी को बधाई देना चाहता हूं। आप में से कई लोगों ने संदेश दिया कि लगातार पवित्र वचन को सुनने से, ग्रहण करने से आपके और आपके परिवार के जीवन में कितना अनुग्रह हो रहा है, कितनी कृपाएँ बरस रही हैं। प्रभु को धन्यवाद दीजिए इसके लिए। और आज के सुसमाचार में हमने देखा फिर एक बार प्रभु यीशु फरीसियों और शास्त्रियों को डांटते हैं। देखिए, सुसमाचारों में हम पढ़ते हैं कि प्रभु यीशु के पास हर तरह के लोग आते थे। रोगी आते थे, कोढ़ी आते थे, वेश्याएं आती थी, समाज के सामने जो गंदी समझा जाता है ऐसी नारियां आती थी, बच्चों को लाया गया, समाज के तिरस्कृत लोग आए, चुंगी लेने वाले जो पापी माने जाते थे वे आए। प्रभु यीशु ने सादर और प्रेम के साथ उनका स्वागत किया। लेकिन एक वर्ग है जिनसे प्रभु चिढ़ते थे, जिनको प्रभु डांटते हैं, और वो है फरीसी और शास्त्री, क्योंकि वे पाखंडी थे। ईश्वर को पाखंड बिल्कुल प्रिय नहीं है। आज के सुसमाचार में प्रभु ने उनसे कहा, ऐ ढोंगी शास्त्रियों और फरीसियों, धिक्कार तुम लोगों को, तुम पुती हुई कब्रों के सदृश हो, जो बाहर से तो सुंदर दिख पड़ती, किंतु भीतर से मुर्दों की हड्डियों और हर तरह की गंदगी से भरी हुई है। प्रभु ने उनसे कहा कि तुम बाहर से बहुत सुंदर और ईमानदार दिखते हो, स्वच्छ दिखते हो, लेकिन अंदर गंदगी से भरा हुआ है। अंदर और बाहर एक होना या शुद्ध होना आसान बात नहीं है। ये केवल फरीसी और शास्त्रियों की बात नहीं है, हम सबकी बात है। अंदर से और बाहर से शुद्ध होना, पवित्र होना बहुत कठिन है। हम यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय एक उसके वाक्य अड़तीस में पढ़ेंगे कि जब प्रभु यीशु के पीछे अंद्रेस और दूसरे शिष्य चल पड़े, प्रभु ने उनको मुड़कर देखा और पूछा कि तुम क्या चाहते हो? उन्होंने कहा, प्रभुवर, गुरुवर, आप कहाँ रहते हैं? प्रभु ने क्या जवाब दिया? आओ और देखो। एक जबरदस्त जवाब है, आओ और देखो। और वे यीशु के साथ रहे, वचन हमें बताते हैं, आओ और देखो। प्रभु यीशु ये कह पाए क्योंकि वे पारदर्शी थे, आर पार दिखाई देते थे, उनके अंदर अंधेरा नहीं था, वे स्वच्छ थे, अंदर बाहर शुद्ध थे। फरीसी बाहर से शुद्ध दिखते थे और बोलते थे, लेकिन अंदर पाखंड और गंदगी से भरे हुए थे। मेरे प्रिय भाई और बहनों, हम भी अलग नहीं हैं, भिन्न नहीं हैं। हम बहुत सारी अच्छी बातें बोलते हैं और दिखते भी अच्छे, लेकिन हमारे अंदर पूरी तरह से शुद्धता नहीं, ये सच्चाई है। हमारे अंदर अंधेरा है, ये सच्चाई है।
लेकिन एक बात बताना चाहता हूं, प्रभु यही बताना चाहते हैं, हम निर्दोष नहीं हो सकते हैं, लेकिन हम निष्कपट जरूर हो सकते हैं। हम निर्दोष नहीं हो सकते हैं, लेकिन हम निष्कपट जरूर हो सकते हैं। फरीसियों की यही गलती थी, उन्होंने अपनी गलतियों और कमियों को स्वीकार नहीं किया, बल्कि अकड़ कर घमंड में अपने आप को भला और महान और पवित्र समझे और लोगों को भी समझाने का प्रयास किए। अगर वे अपनी गंदगी और कमियों को समझते हुए अपने को दुर्बल महसूस करते हुए नम्र बनकर जीवन जीते, तो प्रभु उनके साथ ऐसा व्यवहार नहीं करते। आगे हम सुसमाचार में पढ़ेंगे, प्रभु कहते हैं, ऐ ढोंगी शास्त्रियों और फरीसियों, धिकार तुम लोगों को, तुम नबियों के मकबरे बनवाकर और धर्मात्माओं के स्मारक संवर कर कहते हो, यदि हम अपने पुरखों के समय जीवित होते तो हम नबियों की हत्या करने में उनका साथ नहीं देते। फरीसी और शास्त्री बोला करते थे, यदि हम उस जमाने में होते तो हम नबियों को मार डालने के लिए अपने पुरखों को साथ नहीं देते। यह सच्चाई नहीं है, ये झूठ है, ये जुमला है। सच्चाई तो यह है कि वे ईश्वर की वाणी का तिरस्कार करते रहे, ईश्वर की वाणी से विद्रोह करते रहे, ईश्वर की वाणी का विरोध करते रहे। इसलिए जिन जिन लोगों ने ईश्वर का संदेश उनको सुनाने का प्रयास किए, उनका भी विरोध किए, उन पर अत्याचार किए और उनको मार डाले। यही सच्चाई है कि वे ईश्वर के वचन को स्वीकार करने को तैयार नहीं थे। यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय 8 उसके वाक्य 47 प्रभु कहते हैं कि जो ईश्वर का है वो ईश्वर का संदेश सुनता है, जो ईश्वर का है वो ईश्वर का संदेश सुनता है। फरीसी और शास्त्री अपने को शुद्ध और पवित्र और अच्छे बनाना चा, बताना चाहते थे, लेकिन सच्चाई यह है कि वे भी वचन का विद्रोह करते थे। उन्होंने यीशु का विरोध किया। ईश्वर नबियों से कई गुना ज्यादा यीशु के द्वारा बोला, लेकिन फरीसियों और शास्त्रियों ने यीशु का तिरस्कार किया, यीशु की मृत्यु के लिए कामना की, षड्यंत्र बनाया। यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय 3 वाक्य 19 में प्रभु यीशु कहते हैं, न्याय का कारण यह है, दंडाज्ञा के कारण यह है कि ज्योति संसार में आई, लेकिन लोगों ने ज्योति की अपेक्षा अंधकार को पसंद किया, क्योंकि उनके कर्म बुरे थे।
यहूदी धर्म गुरुओं के कर्म बुरे थे, इसीलिए उन्होंने नबियों का तिरस्कार किया, उन पर अत्याचार किया, उनकी हत्या की और यीशु का भी तिरस्कार किया। इन दिनों हम प्रभु यीशु को फरीसियों और शास्त्रियों को डांटते हुए सुनते हैं। हम अपने ऊपर भी इसको लगाएँगे कि हमारा जीवन कैसा है, कि कहीं हम भी पुती हुई कब्र जैसे तो नहीं हैं। बाहर से बहुत अच्छे दिखते हैं, लेकिन अंदर गंदगी है, घमंड है, स्वार्थ है, लालच है, ईर्ष्या है, वासना है। आज हम विशेष रूप से प्रभु से प्रार्थना करेंगे कि प्रभु हमें ईमानदार बना, हमें अंदर और बाहर से ईमानदार बना, हमें अंदर और बाहर से पवित्र बना, हमें फरीसियों और शास्त्रियों की तरह पाखंडी ना होने दें। एक सच्चा ईमानदारी का जीवन जीने के लिए हमें कृपा दीजिए। हे प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों पर कृपा कर। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए कृपा का दिन हो, आशीष का दिन हो। तेरे पवित्र आत्मा के द्वारा उनको संचालित करना, उनको शुद्ध और पवित्र करना, उनके हर कार्य पर आशीर्वाद देना। यीशु, हमारी इस प्रार्थना को ग्रहण कर। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।